BSF की ओर से 2024 के लिए आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक government of India ministry of home affair की ओर से Border Security Force के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया है 2024 के लिए। प्लीज़ जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आप देख सकते हैं इंटरेस्टेड मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका वैकेंसी आउट किया गया है। यहाँ पे आपका पोस्ट आपका रिलीज किया गया है, ग्रुप बी और सी के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया है। कैटेगरी बी में आप देख सकते हैं आपका ग्रुप बी में आपका रहने वाला है SI आपका Staff Nurse के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया। यूआर कैंडिडेट के लिए आपका फोर पोस्ट रहने वाला है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए आपका three post, OBC candidate के लिए आपका four post, SC candidate के लिए आप टू पोस्ट, एसटी कैंडिडेट के लिए आपका four post. Total number of post आपका यहाँ पे टू फोर्टीन आपका यहाँ पे रिक्रूटमेंट आपका आउट किया गया। यहाँ पे आपका लेवल सिक्स का आपका पे स्केल रहने वाला है thirty five thousand four hundred से लेकर आपका one lakh twelve thousand four hundred तक आपका पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। सेकेंड में आप देख सकते हैं ग्रुप बी के लिए आपका यहाँ पे रहने वाला है रिक्रूटमेंट, आपका ASI आपका Lab Technician के लिए आपका रिक्रूटमेंट किया आउट किया गया है यहाँ पे आपका, और वेरियस आपका पोस्ट आउट किया गया। यूआर कैंडिडेट के लिए फोर पोस्ट और ASI के लिए आपका यहाँ पे देख सकते हैं nineteen post, EWS candidate के लिए four post, five post, OBC candidate के लिए आपका ट्वेल्व पोस्ट और यहाँ पे आपका रहने वाला है यहाँ पे ट्वेल्व पोस्ट आपका ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। उस प्रकार से आपका एससी एसटी कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पे आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया। इस बेसिस पे आपका यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका आउट किया गया है। लेवल आपका यहाँ पे फाइव का पे स्केल यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पे आपका ट्वेंटी नाइन थाउजेंड आपका यहाँ पे पे स्केल आपका स्टार्टिंग होगा, टू हंड्रेड से लेकर आपका ninety two thousand three hundred तक आपका पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। प्लस आपको अदर अलाउंसेस भी ऐड करके आपका बेस्ट पे स्केल यहाँ पे रहने वाला है। इस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे BSF की ओर से यहाँ पे आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया। यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे रहने वाला है क्वालिफिकेशन आपका रहना चाहिए। ASI के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे टेन प्लस टू होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए आपका यहाँ पे जनरल नर्सिंग आपका यहाँ पे प्रोग्राम से है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या रजिस्ट्रेशन आप जनरल नर्स में या एफ के आर सेंट्रल स्टेट या नर्सिंग से काउंसिल से तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सपीरियंस आपका इन फील्ड आपका होना चाहिए, हॉस्पिटल या एडमिनिस्ट्रेशन आपका यहाँ पे सिस्टर का, यहाँ पे आप पब्लिक हेल्थ का भी है तो आप यहाँ पे आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। ASI के लिए यहाँ पे Lab Technician के लिए यहाँ पे रहने वाला है ट्वेल्व पास आउट होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी से आपका यहाँ पे टेक्नोलॉजिस्ट, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। SI के लिए यहाँ पे आपका इस्ट के लिए आपका यहाँ पे टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए, प्लस यहाँ पे डिग्री होना चाहिए। इस बेसिस पे या आप यहाँ से एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो भी अंडर पे आते हैं उस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं।
यहाँ पे आपका यहाँ पे SI और ASI के लिए आपका एज लिमिट प्रोवाइड किया गया है। ASI के लिए आपका 18 से लेकर 25 ईयर, यहाँ पे आपका टेक्नीशियन के लिए असिस्ट के लिए आपका यहाँ पे रहने वाला है 20 से लेकर 25 ईयर। ASI और Staff Nurse के लिए आपका 21 से लेकर आपका 13 ईयर तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एज रिलैक्सेशन भी आपको कैटेगरी वाइज आपको मिलने वाला है। S C S T candidate के हैं तो आपका 5 ईयर का, ओ बी सी कैंडिडेट के 3 ईयर का, एक सर्विसमैन है U R, O B C, W S candidate है, जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के बेसिस पे उस बेसिस पे आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ पे आप अच्छे से चेकआउट कर सकते हैं। आपका ग्रुप, अ, बी और सी के लिए आपका दोनों का डेट के लिए आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। प्लस यहाँ पे आपका यहाँ पे वेरियस पोस्ट आउट किया गया है। फिजिकल स्टैंडर्ड के लिए यहाँ पे हाइट, चेस्ट और वेट के लिए यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए 165 और फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर। प्लस यहाँ पे चेस्ट के लिए आपका 76 सेंटीमीटर और एक्सपेंड आपका 5 होना चाहिए। वेट आपका यहाँ पे करस्पॉन्डिंग टू हाइट आपका हाइट के अनुसार आपका यहाँ पे वेट रहेगा, उस बेसिस पे आपका यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया। सिक्स बाई सिक्स आपका आइज़ होना चाहिए, बेटर आइज़ आपका यहाँ पे होना चाहिए। इस बेसिस पे आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और सूटेबल गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आपका जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात था मैं बता चुका हूँ, आप अच्छे से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर और यहाँ पे आपका Border Security Force की ओर से आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और वीडियो देखने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।